हेलो दोस्तों, welcome to road to IIT। और जैसे कि आप सबको पता है, हमारा JEE Mains 2020 rank booster question series चल रहा है और रोज़ साढ़े छः बजे हमारा वीडियो अपलोड हो जाता है। और अभी हम लोग पढ़ रहे हैं Binomial Theorem. लास्ट टाइम मैंने एक क्वेश्चन आपको होमवर्क में दिया था, तो पहले हम स्टार्ट करेंगे उसी क्वेश्चन के साथ जो आया हुआ था previous year JEE Advance 2014 में। I hope सबने उसका करेक्ट आंसर Comment में मुझे दिया होगा, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं क्या है question. Coefficient of x raise to eleven, बहुत ध्यान से आ, सुनना, एक्स रेस टू इलेवन लिखा है यहाँ पे। In the expansion of this is what. Coefficient हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो हमारे पास तीन टर्म है मल्टीप्लिकेशन में, एक है one plus x square to the power four, one plus x cube to the power seven and one plus x raise to four to the power twelve. अब हम इसको ओपन करने जाएंगे और फिर उसका मल्टीप्लिकेशन करने जाएंगे तो पूरा दिन खत्म हो जाएगा, लेकिन हमारा आंसर नहीं आएगा। हमें अल्टीमेटली क्या फाइंड करना है, हमें एक चीज पता है कि हमें x to the power eleven का कोफिशिएंट फाइंड करना है। तो हम तीनों में जो हमारा पावर बनेगा x का, उन तीनों में हम उसका मल्टीप्लिकेशन करके जो कोफिशिएंट आएगा वो कोफिशिएंट्स का मल्टीप्लिकेशन करके हम आंसर ला सकते हैं, ठीक है। सपोज के let's say कि यहां से हमें कुछ मिल रहा है x रेस टू ए, कोई भी टर्म हो सकता है, वो x raise to x raise to four भी हो सकता है, एक्स स्क्वायर हो सकता है, एक्स रेस टू सिक्स भी हो सकता है और एक्स रेस टू एट हो, हो सकता है फॉर्मूला के हिसाब से, ठीक है। सबको फॉर्मूला तो पता होगा, एन सी जीरो ये वाला लिखा होगा, देखो N C zero x raise to n, N C one x raise to n minus one. इस हिसाब से यहाँ पे highest power x x square, x raise to four, x raise to six, x raise to eight, इस हिसाब से हो सकता है। यहाँ पे भी उस हिसाब से, ठीक है। तो x raise to a let's assume यहाँ से है, उसका हम कोएफिशिएंट ले लेते हैं, ठीक है, कोएफिशिएंट उसका, उसके मल्टीप्लिकेशन में हम लेते हैं coefficient of x raise to b, जो जो यहाँ सेकंड टर्म से हमें मिलेगा, और यहाँ थर्ड टर्म से हमें let's say मिल रहा है coefficient of x raise to c, ठीक है, ये हमें मिल रहा है। ये हमें एक तो क्लियरली पता है, और यहां से हमें एक चीज और पता है कि हमें कोफिशिएंट कब लेना है कि जब a plus b plus c, a plus b plus c is equal to क्या होना चाहिए, इलेवन। एक्स रेस टू में जो भी पावर है वो सारी की सारी पावर का एडिशन क्या होना चाहिए, इलेवन होना चाहिए। बट ऑब्वियसली चीज क्योंकि वही हमें क्वेश्चन में पूछा गया है, ठीक है। एक और हमें चीज पता है कि a जो होगा वो हमेशा टू के मल्टीपल में होगा, so a is equal to हमेशा क्या होगा, टू एम। इसी तरह से b जो होगा वो थ्री के मल्टीप्लिकेशन मल्टीप्लिकेशन में होगा, तो b होगा थ्री एन, और c is equal to हो जाएगा फोर पी। ये कांस्टेंट हमने अज्यूम किया है, कोई भी वैल्यू ये ले सकता है। तो इसमें से अल्टीमेटली हमें एक चीज पता चल गई कि two m plus three n plus four p is equal to eleven, ये हमें चीज पता चल गई है, ठीक है। बहुत ही क्लियरली हमें ये चीज पता चल गई है। अब हमें क्या करना है, सिर्फ डिफरेंट डिफरेंट केसेस फाइंड करना है कि कौन सी कौन सी एम एन पी की वैल्यू के लिए ये पॉसिबल होगा, ठीक है। तो पहले देखते हैं केस वन।
Case one, let's, uh, take m is equal to zero. अगर m is equal to zero लेते हैं और, uh, n is equal to one and p is equal to two लेते हैं तो क्या हो जाएगा, zero plus three plus eight, uh, वो इलेवन हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक हमारा केस हो गया, ओके। इसी तरह से एक और केस हो सकता है हमारा, अ, केस टू हो सकता है, m is equal to let's say one try करते हैं। अगर मैं वन हो जाएगा तो ये टू हो जाएगा, तो इन दोनों का एडिशन होना चाहिए कितना, नाइन। तो यहाँ पे मैं ले सकता हूँ n is equal to three and p is equal to zero, ठीक है। P is equal to zero, n is equal to three, ये एक केस हो गया। एक केस हमारा हो जाएगा let's say m is equal to two लेते हैं अब, तो टू लेने पे यहाँ पे हो जाएगा फोर, तो इन दोनों का, अ, एडिशन क्या होना चाहिए, फोर यहाँ पे जाएगा, सबसे हुआ सेवन, तो सेवन के लिए ये वन और ये भी वन, बहुत सिंपल है, देखो इजीली पता चल गया, n is equal to one and p is equal to one. और इसी तरह से केस फोर हम लेते हैं, अ, case four m is equal to three, तो अगर यहाँ पे थ्री होगा तो सिक्स आ जाएगा, सिक्स उस साइड जाएगा, तो इन दोनों का एडिशन क्या होना चाहिए, फाइव, अ, इन दोनों का एडिशन क्या होना चाहिए, एक सेकेंड, ये सिक्स होगा, सिक्स उस साइड जाएगा तो फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इन दोनों का एडिशन क्या होना चाहिए, फाइव, तो वो तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो m is equal to three is not my option, चलो कोई दिक्कत नहीं है। आ, थोड़ा बैक जाते हैं, m is equal to four try करते हैं। अगर फोर लिखता हूँ तो यहाँ पे एट हो जाएगा, एट उस साइड जाएगा तो थ्री आएगा, इन दोनों का एडिशन थ्री, वो पॉसिबल है कैसे, n is equal to one पे और p is equal to zero पे, चलो कोई दिक्कत नहीं। अब लेते हैं m is equal to five, अगर m is equal to five लूंगा तो उस साइड जाएगा टेन, टू इंटू फाइव टेन उस साइड जाएगा, तो इन दोनों का एडिशन वन होना चाहिए, वो भी पॉसिबल नहीं होगा। अब आगे इसके आगे कोई ऑप्शन पॉसिबल नहीं होगा, तो ये चार ऑप्शंस मेरे, this four options I got, ठीक है, ये फोर ऑप्शंस मुझे मिल गए हैं एम, एन और पी के लिए। और इस पे से हम डायरेक्टली कोएफिशिएंट लिख सकते हैं। कैसे, बहुत सिंपल है, हम सबको पता है कोएफिशिएंट कैसे लिखते हैं। सो रिक्वायर्ड कोएफिशिएंट वो क्या हो जाएगा, पहले आ, m is equal to zero है, n is equal to one है, p is equal to two है, और m के लिए पावर क्या है, m के लिए पावर है फोर, यहाँ पे है सेवन, यहाँ पे है ट्वेल्व, तो हमें पता है कोएफिशिएंट के लिए हम एन सी जीरो लिखते हैं, तो ये हो जाएगा पहला तो फोर सी जीरो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे, आ, m is equal to zero है, ठीक है। देन हो जाएगा मल्टीप्लीकेशन में seven C one, then multiplication में हो जाएगा ट्वेल्व सी टू, ठीक है। जो एम एन पी की वैल्यू है यहाँ आएगी, बट अब ऐसी चीज है, और फोर, आ, जो पावर है पूरे ब्रैकेट का पावर है वो यहाँ पे आएगा ऊपर, ठीक है। इसी तरह से ये फर्स्ट केस हो गया। इसी तरह से सेकंड केस लिखते हैं। सेकंड केस में है, आ, m is equal to one, ये थ्री और ये जीरो, तो ये हो जाएगा four C one into seven C three into twelve C zero, okay. Then plus लिखने के बाद थर्ड केस लिखते हैं, four C two into seven C one into twelve C one, और फिर प्लस लिखने के बाद लास्ट केस लिखते हैं four C four plus seven C one plus, sorry, into, यहाँ पे इंटू इंटू आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, Four C four into seven C one into twelve C zero, ये हो गया। अब इसका सिंप्लीफिकेशन करते हैं तो ये हमारा आंसर दे देगा, ये हो जाएगा। आ, मैंने सिंप्लीफिकेशन ऑलरेडी किया हुआ है, आप सिंप्लीफिकेशन अपने हिसाब से कर, आ, कर देना, सबको पता होना चाहिए। तो ये हो जाएगा four six two plus one four zero plus five zero four plus seven, so this will give me one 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 three. This will be my final answer one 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 three, which is option number C. Option number C is my correct option. I hope सबको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। फिर से एक बार इसका मैं ग्लिम्स दे देना चाहता हूँ सबको, क्या हमने किया है, कैसे किया है। हमें एक चीज पता थी कि टोटल पावर जो है, यहाँ से हमें कुछ x मिलेगा, यहाँ पे कुछ x मिलेगा, यहाँ पे कुछ x मिलेगा, उसको हमने बोल दिया x raise to a, x raise to b, x raise to c। तीनों का कोफिशिएंट हमें, तीनों के कोफिशिएंट मल्टीप्लीकेशन हमें फाइंड करना था। और हमें ये भी पता था कि जो तीनों में से x मिलेगा उसकी जो पावर होगी उसका एडिशन कंपलसरी होना चाहिए x रेस टू इलेवन, क्योंकि वो हमें फाइंड करना था। हमें एक और चीज भी पता थी कि ए बी सी वो टू, थ्री और फोर का मल्टीपल है, और इस पे से हमने फोर केसेस बनाए। फोर केसेस के बाद जो कोफिशिएंट है वो हमने मल्टीप्लाई किया और फाइनल सिंप्लीफिकेशन के साथ हमारा आंसर हमें मिल गया। आई होप सबको समझ में आया होगा, ठीक है। सो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था ये। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो आया हुआ है AIEEE 2003 में। क्या बोल रहा है, ध्यान से समझते हैं question. The number of integral terms, integral terms, ठीक है, in the expansion of this is what. Number of integral terms पूछा गया है। इंटीग्रल टर्म्स मतलब कि जहां पे root, square root, cube root नहीं आना चाहिए। इंटीग्रल वैल्यू सबको पता होना, इंटीजर वैल्यू आनी चाहिए, ठीक है। चलिए, तो पहले तो आ, इसके लिए जो क्वेश्चन है root three plus eighth root of five whole raise to two fifty six, उसके लिए जनरल टर्म लिखते हैं हम, जनरल टर्म, ठीक है। इसके लिए जनरल टर्म दैट मीन्स कि T R plus one term is equal to हो जाएगा N C R, N C R into this root three raise to, root three raise to क्या था, x minus r, sorry n minus r, n मतलब टू फिफ्टी सिक्स माइनस आर, ठीक है, और uh, ये हो जाएगा ए रेस टू आर, ठीक है। आई होप सबको ये फॉर्मूला तो पता होगा, आर प्लस वन टर्म का फॉर्मूला लास्ट लेक्चर में भी बताया था। थोड़ा और सिंप्लीफिकेशन देते हैं तो ये हो जाएगा two fifty six C R into three to the power two fifty six minus r by two into five to the power r by eight, क्योंकि एट्थ पावर एट्थ रूट है तो उसे हम वन बाई एट पावर भी लिख सकते हैं, ठीक है, आर बाई एट। तो दैट मीन्स कि अगर हमें ये टर्म इंटीग्रल चाहिए तो हमें हमेशा इंटीग्रल ही देगा, अगर ये इंटीग्रल चाहिए तो ये जो है पावर ये भी बट ऑब्वियसली क्या होना चाहिए, इंटीग्रल, और ये जो है ये भी क्या होना चाहिए, इंटीग्रल। तो दोनों के दोनों टर्म इंटीग्रल होने चाहिए। दैट मीन्स कि we we must have two five six minus r by two and r by eight both positive integers, both has to be positive integers. अब इसमें तो किसी भी बंदे को पता चल रहा है कि बट ऑब्वियसली ये कब होगा, जब हम आर जो है वो यहाँ से ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आर जो है वो एट का मल्टीपल लेंगे, एट के मल्टीपल ही हो, हो तभी हो पाएगा, क्योंकि जब एट का मल्टीपल यहाँ पे लेंगे आ, तो ये तो बट ऑब्वियसली इंटीजर होना ही है, तो हमारा जो सबसेट होगा आ, वो एट का मल्टीपल हो जाएगा। तो लेट्स से कि आर इज इक्वल टू मैं पहले जीरो लेता हूँ, फिर एट, फिर सिक्सटीन, फिर twenty four, up to up to up to मैं कब तक ले सकता हूँ टू फिफ्टी सिक्स तक, क्योंकि टू फिफ्टी सिक्स भी एट का मल्टीपल है। तो ये कितने टर्म्स हैं, ए है हमारा जीरो और डी है हमारा एट, ठीक है, और लास्ट टर्म है हमारा टू फिफ्टी सिक्स। तो जो हमारा फॉर्मूला है सीक्वेंस सीरीज से उसे हम कर सकते हैं two fifty six is equal to zero plus n minus one into eight, तो this will give me n minus one is equal to thirty two, that means कि n is equal to thirty two plus one is equal to thirty three. So this will give me thirty three terms. So मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, thirty three terms मुझे मिलेंगे यहाँ पे इंटीजर। आई होप सबको समझ में आया होगा। फिर से बता दे रहा हूँ कि ये मैंने कैसे लिखा है, क्योंकि हमें कॉमन दोनों पॉजिटिव इंटीजर चाहिए। तो ये तो ये जो है ये कब कब पॉजिटिव इंटीजर होगा कि जब ये आ, जो ऊपर वाला टर्म है वो टू का मल्टीपल होगा, तो टू का मल्टीपल तो वो होना ही है। अगर हम यहाँ पे आ, कोई भी टू का मल्टीपल लेंगे आर की जगह पे तो वो होना ही है, लेकिन हमें ये टर्म भी आ, चाहिए इंटीजर। तो ये कब होगा, जब हम एट का मल्टीपल लेंगे, और एट का मल्टीपल ले रहे हैं तो वो तो टू का मल्टीपल बट ऑब्वियसली होना ही है। तो इस पे से हमने ये जो आर की वैल्यूज है वो हमने फाइंड की। आप कोई भी वैल्यू पुट करके यहाँ दोनों में दे सकते हो, ये हमें इंटीजर वैल्यू ही देना है। उसके बाद से हमने nth टर्म निकाल दिया तो हमें पता चला कि आ, इतने टर्म्स पे इतनी आर वैल्यूज हो सकती है, that means thirty three positive values r ले सकता है, दैट मीन्स कि थर्टी थ्री इंटीग्रल टर्म्स ये इक्वेशन में हो सकती है। आई होप सबको समझ में आया होगा। So this is it for this video guys. अगर वीडियो पसंद आया हो तो Like कर दीजिए, Share कर दीजिए और Comment करना ना भूलें। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे ईमेल एड्रेस पे roadtoiit12@gmail.com। आप यहाँ पे हमें अपने डाउट्स, क्वेरीज एंड सजेशंस भेज सकते हैं। Thank you.